कैसे हैं दोस्तों आप सब, और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं Audi Q3 का बोल्ड एडिशन। गाड़ी का आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कंप्लीट फ्रंट से look, complete all black finish में ग्रिल मिल जाती है। ऑडी का लोगो भी यहाँ पर ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ मिलता है इस बोल्ड एडिशन के अंदर। और ये इसकी complete bi beam LED headlight with LED DRLs and turn indicator integrated. Bumper के लोअर पार्ट में भी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिलती है। बिग साइज रेडिएटर ग्रिल मिलता है बेहतर एयर इनटेक के लिए। काफी ज्यादा एरोडायनेमिक डिजाइन है Audi Q3 का। बोनट में डिजाइन मिलता है बेहतर एरोडायनेमिक्स के लिए। एंड ये गाड़ी के वाइपर एंड वॉशर। एंड ये है दोस्तों Audi Q3 के बोल्ड एडिशन का कंप्लीट साइड से लुक। ये व्हाइट कलर आप देख रहे हैं, इसके अलावा blue, black, orange and grey colour का भी ऑप्शन आता है गाड़ी के अंदर। 4.4 मीटर की लेंथ मिलती है और 1.6 मीटर की हाइट मिलती है गाड़ी के अंदर। आगे मैकफर्सन स्ट्रट और पीछे आप लोगों को गाड़ी के अंदर 4 लिंक रियर एक्सल सस्पेंशन मिलते हैं विद शॉक एब्जॉर्बर, जिससे जो राइड क्वालिटी गाड़ी की वो भी काफी बेहतरीन मिलती है। Quattro all time 4 wheel drive system मिल जाता है गाड़ी के अंदर साथ ही साथ, जो कि one of the best off roading system है। और ये इसके 18 इंच के 5 spoke alloy wheel silver finish में। Outside ORVMs internally adjustable, foldable and heated function के साथ मिलेंगे विद टर्न इंडिकेटर्स इंटीग्रेटेड। ऊपर की तरफ आप लोगों को sunroof, roof rails and shark fin antenna मिल जाता है ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में। एंड ये रहने वाला है गाड़ी का कंप्लीट रियर से लुक। पीछे भी ड्यूल कॉम्बिनेशन एलईडी आप लोगों को टेल लाइट्स मिल जाती हैं गाड़ी के अंदर, साथ ही साथ रियर फॉग लाइट मिलती है बम्पर के लोअर पार्ट में रिफ्लेक्टर के साथ। 6 airbags, ABS, ESP, tyre pressure monitoring system, hill assist, front and side impact beams, reverse parking sensors, high speed collision warning, ये सारी चीजें आप लोगों को गाड़ी के अंदर देखने को मिलती है। इमरजेंसी ब्रेक, आप लोगों को पैनिक ब्रेकिंग सिग्नल जैसे फीचर्स भी मिलते हैं गाड़ी के अंदर। बम्पर के लोअर पार्ट में भी स्किड प्लेट मिलती है, इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिलता है, पीछे Q3 की badging, quattro four wheel drive system की बैजिंग, ऑडी की जो बैजिंग दी गई यहाँ पर वो भी आप लोगों को ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ही मिलती है। वन टच से ओपन कर सकते हैं गाड़ी का बूट और की से भी ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को वन ऑफ द बेस्ट आप लोगों को सेगमेंट के अंदर 460 लीटर का बूट स्पेस ऑफर करती है Audi Q3। बूट के अंदर लाइट्स वगैरह भी यहाँ पर दी गई हैं। चाहे तो रियर सीट को भी फोल्ड कर सकते हैं, ज्यादा लगेज रखने के लिए यहाँ पर मिल जाता है 12 का चार्जिंग सॉकेट। एंड इसको उठाएंगे तो इसके नीचे आप लोगों को स्पेयर व्हील वगैरह नहीं मिलेगा इस वेरिएंट के अंदर Audi Q3 में। पार्सल ट्रे मिल जाती है और वन टच से ही जो है गाड़ी के बूट को यहाँ पर क्लोज किया जा सकता है। पेंट की क्वालिटी आप लोग जानती है काफी बेहतरीन मिलती है यहाँ पर।
गाड़ी के अंदर। और यहाँ से डलवा सकते हैं गाड़ी के अंदर दोस्तों पेट्रोल। कुछ इस तरीके से ओपन होती है इसकी फ्यूल लिड। एंड ये लुक है Audi Q3 के कंप्लीट बोल्ड एडिशन का। और आइए अब गाड़ी के पीछे के पैसेंजर साइड गेट का लुक ओपन करके देख लेते हैं। तो ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के पीछे के पैसेंजर साइड गेट का लुक। डोर की ओपनिंग आप लोग देख सकते हैं। अंदर जाने या बाहर आने में कोई दिक्कत नहीं आती। एम्बिएंट लाइटिंग कंटिन्यू होती है डैशबोर्ड से आप लोगों के पीछे के डोर्स तक भी। ड्यूल टोन फिनिश मिल जाती है। टेन फिनिश में लेदर आप लोगों को टच दिया गया है। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल, पावर विंडो की control, bottle holder, speaker and ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी की रियर की सीट। चारों ही पावर विंडो आप लोगों को one touch up and roll function के साथ मिलेंगे गाड़ी के अंदर। एंड चलिए मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ यहाँ पर और डोर को क्लोज कर लेता हूँ। प्रॉपर थर्ड के साथ गाड़ी के डोर यहाँ पर क्लोज होते हैं। लेग रूम में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आती, तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं पीछे की सीट में। तीन हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर। एंड सेंटर में आर्मरेस्ट मिलता है, इसके अंदर आप लोगों को यहाँ पर दो कप होल्डर मिल जाते हैं साथ ही साथ। रियर के जो एसी वेंट्स मिलते हैं वो भी काफी इफेक्टिव मिलते हैं गाड़ी के अंदर। एंड यहाँ पर हेडरेस्ट दिए गए हैं। ऊपर की तरफ मिल जाती है LED reading lights white illumination के साथ। स्कूप्ड आउट हेड लाइनर मिलता है बेहतर हेडरूम के लिए। एंड ये रियर एसी वेंट्स का आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट लुक। इसमें भी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आप लोगों को दिया गया इसके सराउंड्स में। एक प्रीमियम फील के लिए गाड़ी के अंदर फ्रंट के दोनों सीट्स के पीछे पॉकेट्स मिल जाती है। और एक कंप्लीट फ्रंट डैशबोर्ड का लुक रहने वाला है Audi Q3 के बोल्ड एडिशन का पीछे की सीट से। यहाँ पर ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं विद कोट हुक, ग्लास एरिया वगैरह जो है गाड़ी में काफी बड़ा मिलता है, तो अंदर बैठने के बाद काफी एरी फीलिंग आती है और क्लस्ट्रोफोबिक फील नहीं होगा। और साथ ही साथ फ्रंट की सीट बेल्ट की हाइट वगैरह को भी एडजस्ट किया जा सकता है मैनुअली। एंड चलिए अब गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर ड्राइवर साइड डोर के अंदर कीलेस गो का फीचर मिल जाता है। एंड ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक। यहाँ पर भी सेम ब्लैक एंड टेन आप लोगों को ड्यूल टोन कलर कॉम्बिनेशन मिल जाता है डोर के अंदर। नीचे की तरफ कंप्लीट आप लोगों को प्रोजेक्शन मिल जाती है ORVM से। ऑल फोर पावर विंडो की कंट्रोल्स आउटसाइड ORVM को आप लोग कंप्लीट एडजस्ट कर सकते हैं, वहीं से अनफोल्ड कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकली। डोर अनलॉक लॉक कर सकते हैं। और ये कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है ओवरऑल Audi Q3 के बोल्ड एडिशन का। एंड ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी की फ्रंट की सीट। कंप्लीट आप लोग इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं thigh support, back support and lumbar support को सीट के अंदर इलेक्ट्रॉनिकली फ्रंट की दोनों ही सीट में। और ऐसे कुछ दिखती है गाड़ी के पैडल्स कंप्लीट डेड पैडल के साथ।
डैशबोर्ड के लोअर पार्ट में भी यहाँ पर एम्बिएंट लाइटिंग मिल जाती है। एंड गाड़ी में अंदर बैठने के बाद सबसे अच्छी चीज आप लोगों को लगने वाली है इसकी विजिबिलिटी, बोनट प्रॉपर दिखाई देता है। एक कमांडिंग पोजीशन में आप बैठते हैं गाड़ी के अंदर। एंड ऐसी कुछ चाबी देखने को मिलती है। ऑडी की बैजिंग, लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक कर सकते हैं आप लोग गाड़ी का। और यहाँ पर प्रॉपर की मिल जाती है, जैक नाइफ। और की को रखने के लिए यहाँ पर प्रॉपर स्पेस दिया गया है गाड़ी के अंदर सेंटर कंसोल में। और ये इसका इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, चलिए मैं इग्निशन ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट डिजिटल यहाँ पर गाड़ी के अंदर मिल जाता है instrument cluster, trip A trip B, गाड़ी का real time average, digital speed, inbuilt navigation भी सपोर्ट करेगा ये। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरे अर्थ का व्यू भी आप लोग यहाँ पर ले सकते हैं नेविगेशन के अंदर। तो ये सारी जो चीजें हैं आप लोगों को Audi Q3 ही ऑफर करेगी सेगमेंट के अंदर भी। और जो इसके ग्राफिक्स दिए गए हैं ओवरऑल वो वन ऑफ द बेस्ट है सेगमेंट के अंदर। जो टच का रिस्पॉन्स वगैरह आप लोग देख सकते हैं। काफी सारी चीजें जो है इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी ब्राउज थ्रू करी जा सकती है। वहीं पे engine coolant temperature, fuel level, distance to empty, ये सारी चीजें बताएगा गाड़ी का रियल टाइम एवरेज के साथ। हेडलाइट वगैरह के कंट्रोल आप लोगों को यहाँ पर मिल जाते हैं राइट साइड में। पैडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं। ऑडी की बैजिंग मिलती है स्टीयरिंग व्हील में। नीचे की तरफ क्रूज कंट्रोल के कंट्रोल मिल जाते हैं, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिलते हैं वहीं पे। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक फंक्शन के साथ आता है गाड़ी का steering wheel. Complete leather wrap मिल जाता है। और ये है इसका big size touch screen infotainment system. Reverse parking camera की क्वालिटी भी आप लोग देख सकते हैं, विद गाइडलाइंस के साथ आएगा रिवर्स कैमरा, क्वालिटी भी काफी अच्छी मिल जाती है। बाकी Android Auto, Apple CarPlay support करेगा ब्लूटूथ के साथ, एफएम रेडियो, इनबिल्ट नेविगेशन आता है साथ ही साथ इसके अंदर। और जो इसके टच का रिस्पॉन्स वगैरह वो भी काफी अच्छा है, ब्राइटनेस को कम ज्यादा किया जा सकता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पर एसी मिल जाता है गाड़ी के अंदर विथ हीटर। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं उसका कंप्लीट लुक। नीचे की तरफ इंफोटेनमेंट को कंट्रोल करने के लिए मैनुअल बटन्स मिल जाते हैं वॉल्यूम वगैरह को, एंड काफी सारे बटन्स मिल जाते हैं। हिल डिसेंट कंट्रोल वहीं से कर सकते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ कर सकते हैं, हजार्ड लाइट का स्विच को ऑन ऑफ कर सकते हैं, पार्किंग सेंसर्स ऑन ऑफ कर सकते हैं, वायरलेस चार्जिंग मिलती है। और ये है इसका 7 speed DCT transmission, automatic electronic parking brake मिल जाता है। आर्मरेस्ट के अंदर भी डिसेंट स्पेस मिल जाती है यहाँ पर, 2 कप होल्डर, सेंटर में सिगरेट लाइटर मिल जाता है। और ये है इसका big size one touch panoramic sunroof, green tinted glass के साथ, बेहतर यूवी रे से प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है जो कि। और वन टच से इसको क्लोज कर सकते हैं। इसको ओपन करने के बाद काफी एरी फीलिंग आती है गाड़ी के अंदर। फ्रंट में भी कंप्लीट फिंगर टच से आप लोगों को रीडिंग लाइट्स आप लोग देख सकते हैं ऑन ऑफ होती हैं। यही एक खासियत है प्रीमियम गाड़ी की। पैसेंजर साइड सनशेड में vanity mirror with light, same चीज ड्राइवर साइड सनशेड में भी यहाँ पर दी गई है वैनिटी मिरर विद लाइट।
Auto dimming rear view mirror मिलता है, quattro four wheel drive system की बैजिंग मिलती है। डैशबोर्ड में ग्लव बॉक्स भी यहाँ पर काफी अच्छी स्पेस ऑफर करता है। तो ओवरऑल एक काफी प्रैक्टिकल एंड पावरफुल एसयूवी निकल के आती है Audi Q3। Sixty two lakh forty six thousand rupees की पड़ेगी bold edition on road price Raipur में। हर सिटी का जो प्राइस है यहाँ पर ऊपर नीचे हो सकता है ऑन रोड की अगर प्राइसिंग की बात करें तो। और चलिए यहाँ से मैं गाड़ी का बोनट ओपन कर लेता हूँ और देख लेते हैं गाड़ी का इंजन बोनट ओपन करने के बाद। एंड ये Audi Q3 का बोल्ड एडिशन आप देख रहे हैं, हाइड्रोलिक स्टड्स मिल जाते हैं बोनट के अंदर। एंड ये है ऑडी की तरफ से आने वाला 2000 सीसी का inline four cylinder turbocharge petrol engine, जो कि 187 bhp की power and 320 Nm of torque निकाल के देगा। 222 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिल जाती है इस इंजन के साथ। 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 7.3 सेकंड्स के अंदर। यहां से डाल सकते हैं वाइपर एंड वॉशर फ्लूइड। ऊपर यहाँ पर बोनट में पैडिंग मिलती है, इससे केबिन में साउंड कम जाए और काफी refined and powerful turbocharge petrol engine मिलता है ये आप लोगों को Audi Q3 के अंदर। तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा मेरा Audi Q3 के बोल्ड एडिशन का वीडियो मुझे कमेंट से बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और Bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए jai hind, जय भारत।